Good morning dear students, welcome है आप सभी का Bihar board class seventh subject English chapter two के इस फर्स्ट एपिसोड में। आज मैं आप सभी को चैप्टर टू कृष्ण एंड सुदामा इस चैप्टर का पूरा फुल एक्सप्लेनेशन बताऊंगा, लाइन बाय लाइन हिंदी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस चैप्टर को पढ़ने से पहले आप सभी इस चैप्टर में आने वाले टोटल डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग को अपने कॉपी में नोट कर लेंगे और याद कर लेंगे। ओके, तो चलिए यहाँ से आप सभी एक एक करके टोटल वर्ड मीनिंग को अपने कॉपी में नोटबुक नो, ये नोट कर लेंगे। ठीक है, ये सेकेंड चैप्टर है कृष्ण एंड सुदामा। इस चैप्टर का वर्ड मीनिंग है जैसे फ्रेंडशिप मतलब मित्रता, पॉपुलर मतलब चर्चित या लोकप्रिय, ठीक है, स्टडीज माने पढ़ते थे, एक साथ वो लोग पढ़ाई किया करते थे। तो इस प्रकार से टोटल वर्ड मीनिंग यहाँ पे लिखा हुआ है, आप सभी अपने कॉपी में टोटल वर्ड मीनिंग को नोट कर लेंगे। चलिए, आशा करते हैं आप सभी को अच्छे तरीके से ये समझ में आ भी रही होगी, ठीक है, क्योंकि इसका प्रोनाउंसिएशन भी किया गया है। तो इस प्रकार से सारे वर्ड मीनिंग को नोट कर लेंगे। ठीक है, जैसे कि है इवेंचुअली मतलब अंत में, और पैलेस मतलब राजमहल, रिक्वेस्ट निवेदन। इस प्रकार से टोटल वर्ड मीनिंग नोट कर लेना है। आगे है डिसाइड माने निर्णय करना, विजिट मतलब भेंट करना, ठीक है, मतलब कहीं पे आ, मिलना, कहीं पे जाना, घूमना, रिच मतलब पहुंचना, रॉयल माने राजशाही, और रॉयल गार्ड्स माने शाही रक्षक, और अटेंशन माने ध्यान, ठीक है, ध्यान से देखना, ध्यान देना कोई चीज़ों पे, बिलीव मतलब विश्वास करना। तो इस प्रकार से आप सभी वर्ड मीनिंग को नोट करेंगे। ठीक है, वीडियो को पॉज करके भी आप नोट कर सकते हैं या फिर आप स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से टोटल वर्ड मीनिंग को अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। ठीक है, एस्टोनिश्ड मतलब है चकित होना। ठीक है, फ्राइड राइस का मतलब होता है जो भुना हुआ चावल जो होता है उसे कहते हैं। सेल्फ रिस्पेक्ट मतलब स्वाभिमान। ठीक है, इस प्रकार से सारे वर्ड मीनिंग को अपने कॉपी में नोट कर लेंगे। आगे है फेल्ट मतलब महसूस किया, थैंकफुल मतलब कृतज्ञ, ठीक है, और ओनली मतलब मात्र, केवल सिर्फ, और अनस्पोकन, अनस्पोकन का मतलब होता है न कहा गया, और अंडरस्टैंड का मतलब होता है समझना, रिच मतलब पहुंचना, और रिटर्न मतलब वापस लौटना। तो इस प्रकार से इस चैप्टर के जितने भी डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग है वो टोटल मैं यहाँ पे कवर करने का कोशिश किया हूँ, ठीक है। चलिए आगे हम लोग अब जो है इस चैप्टर का टोटल प्रोनाउंसिएशन के साथ अच्छे से इस चैप्टर का हिंदी समझेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कृष्ण एंड सुदामा, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि ये जो दो नाम हैं, ये दो नाम बहुत ही मित्रता के लिए बहुत फेमस है। जो ये कहानी लिया गया है ये महाभारत से लिया गया कहानी है। कृष्ण और सुदामा दो बचपन के दोस्त हैं। इन दोनों के मित्रता की कहानी इस चैप्टर के माध्यम से हम लोग समझेंगे। ओके, तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखेंगे वार्मर को। वार्मर में कहा जा रहा है do you have a friend, क्या आपके पास दोस्त है। What is common between you and him या हर, ठीक है, तो आप में और आपके दोस्त में क्या डिफरेंस है, क्या कॉमन है, क्या जो है सो, अ, समानताएं हैं। What do you like most in him, और आपको अपने दोस्त में उसमें मतलब क्या अच्छा दिखता है, क्या अच्छा लगता है आपको, क्या पसंद करते हैं अपने दोस्तों में, ये सब बातें पे जो है सो कुछ क्वेश्चंस अपने फ्रेंड के साथ शेयर करनी है। चलिए पहले हम लोग यहाँ से अब इस चैप्टर को शुरुआत करेंगे। तो कहा जा रहा है the story of the story between, ठीक है, सॉरी सॉरी एक second, the story of friendship between Krishna and Sudama is very popular. यह कहानी जो कृष्ण और सुदामा की दोस्ती की कहानी है वो वेरी पॉपुलर मतलब कि बहुत ही लोकप्रिय है, बहुत ही प्रसिद्ध है, लोकप्रिय है। Krishna and Sudama studied together, Krishna और सुदामा एक साथ स्टडी करते थे, अध्ययन किया करते थे, एक साथ पढ़ाई करते थे गुरुकुल में। Krishna was rich while Sudama was poor, Krishna काफ़ी अमीर था जबकि सुदामा जो है सो काफ़ी अधिक गरीब था। Still both were good friends, फिर भी वे दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। आगे कहा जा रहा है, यहाँ से देखिएगा, आगे कहा जा रहा है कि they were always still seen together, वे दोनों जो है एक दूसरे की देखभाल हमेशा किया करते थे, वे दोनों साथ में ही हमेशा देखे जाते थे, कभी भी वे दोनों हमेशा एक साथ देखे जाते थे। भले ही कृष्ण अमीर था, सुदामा गरीब था, सॉरी कृष्ण जो था वो रिच था, लेकिन सुदामा क्या था, गरीब था, लेकिन फिर भी दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त थे और दोनों को हमेशा साथ ही देखा जाता था। आगे कहा जा रहा है टाइम पास्ट, समय बीतता गया, इसी प्रकार से समय जो है पास्ट होते गया, बीतता गया। Time passed. Krishna become the king of Dwarka. Krishna जो है सो द्वारिका के राजा बन गए। But Sudama's condition remain pitiable, लेकिन सुदामा का स्थिति अभी भी क्या था तो दयनीय ही रह गया, मतलब काफ़ी अधिक लाचार, दयनीय टाइप का, काफ़ी अधिक जो है सो गरीबी का सामना करना पड़ा उनको। His wife and and children had to go to bed without meal very often. उनके बच्चे और उनकी पत्नी, मतलब कृष्ण सुदामा की पत्नी और उसके बच्चे कभी-कभी बिना भोजन खाए हुए ही सोना पड़ता था उन लोगों को। Unable to bear the pitiable condition, और ऐसा उनका स्थिति था, ऐसा उनका दयनीय स्थिति था जिसे सह पाना काफ़ी मुश्किल था। Sudama's wife said to him, Sudama की पत्नी सुदामा से कहती है, you always tell us that Krishna, तुम हमेशा मुझे कृष्ण के बारे में, अब कृष्ण जो तुम्हारा बचपन का दोस्त है उनके बारे में आप हमेशा मुझसे कहा करते थे। The king of Dwarka is your friend, कि द्वारिका के जो राजा हैं वो आपका दोस्त हैं, ये बातें आप मुझसे हमेशा कहा करते थे। ये बातें जो है सो कौन बोल रहा है, तो सुदामा की पत्नी जो है सो सुदामा जी से कहते हैं कि आप मुझे बहुत पहले से बराबर कहा करते थे कि, कि द्वारिका के राजा कृष्ण आपके दोस्त हैं। तो कहते हैं why don't you meet him and ask him to help you, तो आप क्यों नहीं उनसे जाकर मिलते हैं और उनसे कुछ मदद मांगते हैं, ठीक है। हिज वाइफ्स रिक्वेस्ट, सॉरी बोला जा रहा है हिज वाइफ्स रिपीटेड रिक्वेस्ट, उनकी पत्नी की बार बार आग्रह करने पर, ठीक है, मूव हिम ये इवेंचुअली बोला जा रहा है वे जो है गए कृष्ण से मिलने का प्लान किए, वे जो है सो आ, मतलब मूव हो जाते थे, उनके बातों को बराबर रिक्वेस्ट किया करती थी उसकी पत्नी, लेकिन फिर भी जो है सो सुदामा के ऊपर उनके बातों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता था। तो एक बार जो है हुआ क्या कि Sudama decided to visit Krishna in Dwarka. एक बार जो है द्वारिका में वो कृष्ण से मिलने के लिए निर्णय बनाए, कौन, Sudama ji. He reached to the palace of Krishna in Dwarka. वे कृष्ण के पैलेस द्वारिका में पहुँचे, मतलब द्वारिका में कृष्ण जी के राजमहल में, पैलेस मतलब राजमहल में पहुँचे। He told the royal guard that he wanted to meet his friend Krishna. वे जो है कहें वहाँ के राजशाही जो दरबारी लोग थे, जो गार्ड सब थे, उसे बोले कि मैं अपने दोस्त कृष्ण से मिलने के लिए आया हूँ, मैं मिलना चाहता हूँ उनसे। The guard Paid no attention to him. Guard जो है वहाँ जो रखवाली करने वाला था गार्ड, वो समझ ही नहीं पाया। वो जो है सो काफ़ी अधिक उसकी तरफ थोड़ा ध्यान देकर देखे और कहें, they could not believe that the person in rags would be the friend of their king. वे जो दरबारी थे उनको विश्वास ही नहीं हुआ कि इतने बड़े राजा कि ये दोस्त हो सकते हैं। एक तो इनका वेशभूषा देख करके भिखारी के जैसे लगते थे, तो वहाँ के जो दरबारी लोग थे वो सोचने लग गए कि ये जो है सो एक भिखारी टाइप का आदमी ये इतने बड़े राजा, द्वारिका के राजा के दोस्त कैसे हो सकते हैं। ठीक है, यही सोचते रह गए वहाँ के जो दरबारी लोग थे। They did not allow to him, और वहाँ पे अंदर जाने से, मतलब कृष्ण जी से मिलने के लिए वहाँ जो दरबारी लोग खड़े थे वो लोग अंदर जाने से अलाउ नहीं किए, मतलब उनको मना कर दिए। एट लास्ट, और अंत में, one of the guards want to inform the kings about Sudama. लेकिन अंत में बार बार कोशिश करने के बाद, बाद एक गार्ड था जिसको कृष्ण ये सु-, सुदामा के बार बार विनती करने पर उस गार्ड को दया आ जाती है और वो कृष्ण को सुदामा के बारे में सूचना लेकर के कृष्ण के पास जाता है। ओके, तो चलिए आगे देखते हैं। आगे कहा जा रहा है, आगे कहा जा रहा है कृष्ण, ठीक है, rushed to the royal gate as soon as he heard Sudama's name. जैसे ही कृष्ण जो है सुदामा का नाम सुनते हैं वैसे ही कृष्ण जो है सो राज दरबार से बाहर दौड़ते हुए आ जाते हैं। He hugged his childhood friend and request him to come in the palace. वो जो है अपने बचपन के मित्र सुदामा को गले लगाते हैं और उनसे आग्रह करते हैं अपने राज दरबार में आने के लिए। All were astonished to see the king, ठीक है, hanging a poor man in rags. आगे कहा जा रहा है कि सारे दरबारी लोग जितने भी वहाँ पे जो लोग सब थे देखने वाले, वो सब देख करके दंग रह गए कि इतने बड़े राजा एक गरीब के साथ गले मिल रहे हैं, एक गरीब से के जो है सो गले मिल रहे हैं। तो ये सब देख करके वहाँ जो जितने भी दरबारी सब थे वो सब थोड़े से हैरान हो गए थे। आगे कहा जा, आगे कहा जा रहा है, ठीक है, देखिए यहाँ पे जैसे बोला जा रहा है, Sudama's wife had given him purchased rice as a gift to Krishna. Sudama की पत्नी जो है कृष्ण जी के लिए एक सूखा सा चावल, भुना हुआ चावल जो होता है वो उपहार के रूप में दिए थे कि आप अपने दोस्त से मिलने जा रहे हैं तो आप ये जो है सो मेरे घर में तो कुछ है नहीं, तो आप ये चावल ही लेकर के जाइए अपने मित्र कृष्ण के लिए, शायद वो ये चावल देख करके खुश हो जाएंगे, ठीक है। तो गिफ्ट के रूप में, उपहार के रूप में क्या लेकर के आया था सुदामा जी? तो परचेज्ड राइस। परचेज्ड राइस का मतलब हो गया कि सूखा हुआ चावल, भुना हुआ चावल इसको कहते हैं। बट सुदामा वाज हेजिटेंट, मतलब लेकिन सुदामा को काफ़ी अधिक हेजिटेट हो रहा था, मतलब काफ़ी अधिक ये जो है सो शर्म फील कर रहे थे, काफ़ी अधिक मतलब उनको वो चावल इतने बड़े राज दरबार के जो है सो राजा हैं और उनके सामने ये एक सूखा चावल उनको देना उपहार के रूप में, उनको काफ़ी अधिक हेजिटेशन हो रहा था, ठीक है। Will it be suitable for a king, कि क्या ये जो है सूटेबल होगा इन इतने बड़े राजा के लिए, ये चावल का पोटरी जो है ये सूटेबल होगा। ही वंडर्ड, वो काफ़ी अधिक आश्चर्य कर रहा था, कौन? सुदामा जी अपने साथ। So he did the potli of purchased rice, Krishna saw him hiding it, और कृष्ण जी जो है सो देख रहे थे कि ये जो पोटली है, चावल की जो पोटली है परचेज्ड राइस का, ये काफ़ी छुपा रहे थे, तो कृष्ण जी इसे देख लिए। ही आगे कहा जा रहा है, he grabbed and untied it, he and his queen ate the purchased rice with the great delight. बोला जा रहा है वे उनसे ले लिए, उनसे मांगे, कृष्ण जी को, कृष्ण जी जो है सुदामा से लिए और कृष्ण जी खुद और उनकी पत्नी दोनों आदमी मिल करके वो चावल को खाएं और काफ़ी अधिक स्वादिष्ट महसूस किए, अपने आप में अनुभूति किए, काफ़ी अधिक स्वादिष्ट। आगे देखिए, Sudama had warm welcome at the palace. Sudama का जो है उस जगह पे, उस राज दरबार में बहुत ही अधिक, बहुत जोशीला रूप से, बहुत अच्छे ढंग से, बहुत ही अच्छे ढंग से उनका खातिरदारी किया गया, स्वागत किया गया उस राज दरबार में कृष्ण जी के द्वारा। He was given rich food and beautiful clothes, उनको अच्छे अच्छे भोजन खिलाए गए और अच्छे अच्छे कपड़े उनको पहनाए गए। Krishna himself cared a lot for his friends need, और कृष्ण जो है अपने हाथों से खुद से, मतलब अपने दोस्त सुदामा के जितनी भी ज़रूरतें थी वो सारी चीज़ों को जो है सो ध्यान में रख करके और सारी सारी ज़रूरतों को पूरा कर रहे थे। सुदामा वाज प्लेस्ड, और सुदामा जो है सो काफ़ी खुश थे। He wanted to tell Krishna about his poor condition but his self respect prevent him from doing so. वो चाहते थे, मतलब सुदामा जी चाहते थे अपनी सारी दयनीय स्थिति को कृष्ण से बताना चाहते थे, लेकिन वो अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के कारण, मतलब खुद का भी आदमी का जो है सेल्फ रिस्पेक्ट भी होता है, खुद का जो है सो एक आत्मसम्मान होता है, तो एक आत्मसम्मान के कारण जो है सुदामा कृष्ण से कुछ भी नहीं कह पाते थे, लेकिन वो चाहते थे कि मैं अपनी दयनीय स्थिति को कृष्ण के साथ शेयर करूं, ठीक है। फिर आगे कहा जा रहा है फाइनली अंततः हुआ ये कि Sudama return home as poor as he was. Sudama जो है सो कह नहीं पाए और जैसे वो गरीबी के साथ ही अपने घर को वापस लौट रहे थे। When he reached home, जब वे घर पहुँचे, कौन? मतलब सुदामा जी जब घर पहुँचे, he was amazed to find a big palace, ठीक है, big place in palace of his hut. जब वो अपने घर पे पहुँचे तो जहाँ पे उनकी झोपड़ी थी उस झोपड़ी के जगह पे एक अमेज्ड मतलब काफ़ी अधिक आश्चर्यचकित करने वाले, एक आश्चर्य करने वाले एक बहुत ही भयभीत मतलब बड़ा सा राज दरबार वहाँ पे दिखाई दिया। बहुत बड़ा जो है सो एक पैलेस दिखाई दिया गया, राजमहल दिखाई दिया, जहाँ पे उनका झोपड़ी था पहले से, ठीक है। ये सुदामा जी देख करके दंग हो गए कि मैंने तो कृष्ण से कुछ कहा भी नहीं, कुछ मांगा भी नहीं, लेकिन फिर भी मेरे इस झोपड़ी के जगह पे इतने बड़े पैलेस कैसे बन गया, ठीक है। ये सब जान करके काफ़ी जो है सो वो हैरान था Sudama. He asked a man about the new and beautiful building. वहाँ पे जो भी आदमी सब गुजर रहे थे उस आदमी से सुदामा जी पूछा करते थे कि यहाँ पे एक झोपड़ी हुआ करता था मेरा, इस झोपड़ी के जगह पे किस आदमी का जो है सो इतना बड़ा बिल्डिंग और इतना सुंदर बिल्डिंग यहाँ पे बना हुआ है। तो वो उस नए बिल्डिंग, उस नए जो है सो राज दरबार के बारे में पूछा करते थे बराबर कि किसका ये बिल्डिंग है यहाँ पे। The man replied that it was Sudama's palace. तो जो भी लोग उस, उनसे पूछते थे, वो जो भी लोग, हर लोग जो है सुदामा को जवाब में यही कहा करते थे कि ये जो पैलेस है, ये जो राज दरबार है, ये सुदामा का घर है। ये जो घर किसका है? सुदामा का है। सुदामा जी से ही कोई अन्य आदमी सब कहा करते थे कि ये सुदामा का घर है। Sudama could not believe it, और सुदामा को अपने आप में विश्वास ही नहीं हो रहा था कि कोई और आदमी इससे कहा जा रहा था कि ये घर जो है सो सुदामा का है, जबकि सुदामा को विश्वास नहीं हो रहा था क्योंकि उस जगह पे तो इनका झोपड़ी हुआ करता था कभी। इस कारण से काफ़ी अधिक ये आश्चर्यचकित हो गए थे। कौन? तो सुदामा जी। चलिए आगे फिर देखते हैं। आगे कहा जा रहा है सीइंग सर, यहाँ बोला जा रहा है seeing Sudama standing outside the palace, ठीक है। सुदामा जो है उस जगह के, उस घर के, उस बिल्डिंग के पास में बाहर से खड़े होकर के बार बार देखे जा रहा था। His wife come out and look him in. Sudama become very happy to see his wife and children in good clothes. तो वहाँ पे जो है उसकी पत्नी और उनके बच्चे अच्छे कपड़े में, अच्छे जो है सो पोशाक के साथ पहन करके और सुदामा की तरफ बढ़ रहे थे। सुदामा देख करके काफ़ी खुश हो गया, अपनी पत्नी को देख करके, अपने बच्चों को देख करके, नए नए अच्छे कपड़ों में देख करके सुदामा जो है सो काफ़ी अधिक हैप्पी हुआ, खुश हुआ कि एक तो ये जो है सो इतने बड़े बिल्डिंग से जो है सो निकल रही मेरी पत्नी और मेरे बच्चे सब इतने अच्छे अच्छे कपड़े लगाए हुए हैं और इतने बड़े बिल्डिंग में से जो है सो निकल रहे हैं। ये सब देख करके सुदामा को काफ़ी अधिक खुशी भी हो रहा था।
Very soon Sudama realized that it was Krishna who had done all this while he was at Dwarika. वो सारी बातें जो है उनकी पत्नी सुदामा की पत्नी सारी बातें सुदामा से जल्दी जल्दी जवाब दे देते हैं और कहते हैं कि आप जब तक द्वारिका में थे, आप अपने दोस्त के साथ जब मिलने गए थे, कृष्ण से जब मिलने गए थे और आप द्वारिका में जब तक थे तब तक यहाँ पे इतने बड़े बिल्डिंग का भवन का निर्माण हो रहा था और यहाँ पे ये जो है हम लोगों का अच्छा स्थिति जो है सो कृष्ण का ही देन है जो हम लोग आज इतने अच्छे स्थिति में हैं। Sudama felt thankful to his friend Krishna for the help. Sudama जो है सो मन ही मन कृष्ण को काफ़ी अधिक धन्यवाद देता है, काफ़ी अधिक जो है सो धन्यवाद देते हुए कहते हैं और उनकी सराहना करते हैं। Only a friend can understand unspoken world, कि सिर्फ एक दोस्त ही समझ सकता है, एक दोस्त के अनकही बातों को एक दोस्त ही समझ सकता है। जबकि सुदामा जी अपने पिटिएबल कंडीशन के बारे में, अपने दयनीय स्थिति के बारे में कृष्ण से बताए भी नहीं थे, लेकिन देखिए ये दोस्ती कैसी थी कि कृष्ण जी बिना बताए हुए, बिना, बिना सुदामा के इस दयनीय स्थिति के बारे में बताए हुए कृष्ण जी सब कुछ जान जाते हैं और सुदामा के लिए एक अच्छे जगह, अच्छे घर बना कर देते हैं और अच्छे कपड़े और अच्छे सारी चीज़ें जो है सो धन दौलत ये सब मतलब वैभव से भर देते हैं। तो ये जो है एक अच्छे दोस्त की पहचान है। तो ये कहते हैं कि एक जो अच्छे दोस्त होते हैं वो दोस्त की बातें बिना कहे ही समझ जाते हैं, दोस्त की ज़रूरतों को, हर ज़रूरतों को बिना बताए, बिना बोले ही दोस्त की ज़रूरतों को समझ जाते हैं। तो आशा करते हैं आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया होगा, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ठीक है। Thanks for watching this video.